नमस्कार दोस्तों, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Shakkarpare. तो आज हम देखो हलवाई जैसे ख़स्ता Shakkarpare घर पे बना के तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये जो Shakkarpare इनमें कई लेयर्स दिख रही होगी। तो ऐसे ही आज हम Shakkarpare घर पे बनाएंगे। तो आइए हम बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए एक बोल लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे आधा कप चीनी और आधा कप चीनी में डाल देंगे वन थर्ड कप गर्म पानी। गर्म पानी डाल के फिर अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि चीनी पूरी तरीके से घुल ना जाए। अगर चीनी गर्म पानी के अंदर नहीं घुल रही है तो थोड़ा सा पानी को आप और गर्म कर लीजिए और उसके बाद चीनी को घोलिए, चीनी आसानी से घुल जाएगी। तो अब आप देख सकते हैं चीनी घुल चुकी है। तो अब हम इस बर्तन को साइड में रख देते हैं और अब मैंने ये दूसरा बर्तन लिया है, इसके अंदर डाल देंगे Maida. तो मैं इसमें 2 cup Maida डाल रही हूँ। Maida डालने के बाद अब हम इसमें suji डालेंगे। तो लगभग 3 चम्मच suji हमें इसके अंदर डालनी है। तो suji को मैंने क्या किया है, मिक्सी में पहले चला लिया है। अगर आपके पास महीन वाली suji हो तो आप बिना मिक्सी में चलाए भी डाल सकते हैं। तो मैंने 3 चम्मच suji डाल दी है और अब मैं इसमें 1 छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। साथ में 1 चुटकी इसके अंदर नमक डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। तो अब हम इसके अंदर घी डालेंगे। तो मैं इसमें 1/4 cup घी डाल रही हूँ। घी मैंने इसमें हल्का गरम डाला है, तो हमें हल्का गरम घी इसके अंदर डालना है। और घी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये वाला स्टेप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। घी मैदे के अंदर बहुत अच्छे से मिक्स होना चाहिए। तो मैंने घी को मैदे के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक बार हम चेक कर लेते हैं कि हमने घी सही मात्रा में डाला है कि नहीं। तो देखिए मैं जब इसे बांध रही हूँ तो ये बंध रहा है, यानी कि घी हमने बिल्कुल परफेक्ट डाला है। और अब जो हमने चीनी वाला घोल तैयार करके रखा था उसके अंदर इस मैदे को मिक्स करेंगे। तो इस तरीके से चम्मच से मैदे को लेंगे और इस चीनी वाले घोल के अंदर डाल देंगे। तो हमें थोड़ा-थोड़ा डालना है, एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे और चम्मच से इसे मिक्स करते जाएंगे। इस तरीके से जब हम मिक्स करते हैं तो पानी के अंदर Maida बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है, क्योंकि इस डो को हमें लगाने के लिए इसको मसलने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमें इसे बांधना है। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, लेकिन एक बार मैं इसे हाथों से भी मिक्स कर लेती हूँ ताकि सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। लेकिन हम इसे मसलेंगे नहीं। अगर इस टाइम आपको लगता है कि डो काफ़ी गीला हो गया है तो आप थोड़ा सा Maida मिक्स कर सकते हैं, और टाइट लगता है तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। और अब हम इसे ढककर 15 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। और अब 15 मिनट हो चुके हैं तो ढक्कन को हटा देंगे और एक बार हम मैदे को अच्छे से मसल लेंगे ताकि ये बिल्कुल चिकना हो जाए और बेलने में आसानी हो। तो मैंने इसे मसल लिया है।
और अब हम क्या करेंगे, इसके दो हिस्से कर लेंगे। तो मैंने इसके दो हिस्से कर लिए हैं, इसमें से एक हिस्सा लेंगे और इस तरीके से इसे बॉल जैसे बना लेंगे। और अब हम इसे उंगलियों से प्रेस करेंगे और इसे बेल लेंगे। इसे हमें पतला नहीं बेलना है, बल्कि इसे मोटा ही बेलना है। अगर बहुत पतला बेल देंगे तो ये बिल्कुल नमक पारे के जैसे लगने लगेगा। तो मैंने इसे बेल लिया है और अब मैं इसे इस तरीके से साइड से काट रही हूँ। और अब जो एक्स्ट्रा Maida बच गया उसको हम हटा लेंगे, उसको बाद में बेल कर वापस से ऐसे ही काटेंगे। और अब हम इसे स्क्वायर शेप में काट लेंगे। आप चाहें तो इसे डायमंड शेप में भी काट सकते हैं। इसको काटने के लिए आप चाकू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना इजीली ये कट जा रहा है, क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट है। तो मैंने इनको स्क्वायर शेप में काट लिया है और मैं आपको एक निकाल के दिखाती हूँ। तो आप इसकी मोटाई देख सकते हैं, ये इतना ही मोटा होना चाहिए, इससे ज़्यादा मोटा हम नहीं बेलेंगे क्योंकि तेल में जाने के बाद भी ये फूलता है। इसी तरीके से हमें सभी को बेल कर काट लेना है और अब हम इसे तलेंगे। तलने के लिए मैंने तेल लिया, आप घी भी ले सकते हैं। और अब हम इसे मीडियम गरम कर लेंगे। तो तेल हमारा मीडियम गरम हो चुका है और अब हम इन शक्करपारों को इस तरीके से डाल देंगे और डालने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे दो मिनट तक। दो मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसे पलट देंगे और बीच-बीच में इसे अब पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। तो अब आप देखिए इनका कलर हल्का ब्राउन हो चुका है और ये काफ़ी फूल भी चुके हैं और इनकी परतें भी नज़र आ रही हैं, यानी कि ये काफ़ी खस्ता बने हैं। और इनको अभी हम थोड़ा सा ब्राउन और होने देंगे। तो अब आप देखिए इनका कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इससे ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे क्योंकि जब ये ठंडे होते हैं तो थोड़ा इनका कलर और ज़्यादा डार्क हो जाता है। और अब हम इन शक्करपारों को प्लेट में निकाल लेंगे। अभी ये हल्के से सॉफ्ट है, ठंडे हो जाएंगे तो ये सॉफ्ट नहीं रहेंगे। और इसी तरीके से हमें सभी शक्करपारों को तल लेना है। तो फ्रेंड्स हमारे शक्करपारे तैयार हैं। आप इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो please like share and subscribe करना ना भूलें।